बिस्मिल्य रख्मानिराहीम, असलाम अलेकम, आप देख रहे हैं कमवल किचन ब्लोग इटली, रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फैमली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, इससे मेरी हर रेसिपी आपको देखने को मिले, शुक्तिया, बिस्मिल्य रख्मानिराहीम, असलाम अलेकम जी, वेल्कम तो माई चैनल, कैसे हैं आप सब, आप सब, आप सब को अपनी हिवज़ों में रखे, तो आज हम बनाएगे पैंकेक्स, बहुत मज़ेकी और इजी रेसिपी, जो के दो तीन चीजों के साथ बन जाएगी, सबसे पहले देखिए जी, पैंकेक के लिए मैंने ले लिया है, 100 ग्राम मैदा, एक अंडा, 25 ग्राम बुरो, मक्खन, और इसके साथ ही मैंने ले लिया है, 100 ग्राम दूद, और इसके उपर डालने के लिए ये मैंने ले लिया है, शु और उसके ओपर हम डालेंगे ब्लूबैडिस और मैंने लिया है सबसे पहले मैदा जो है वो पैनकेक्स का आप चाहे तो नार्मल मैदा भी यूज कर सकते हैं तो चलिए जी इसको शुरू करते हैं सबसे पहले लूंगी अंडा इसको अच्छे से हम बीट करेंगे अच्छे सबस्वे । तक्रीबन दो से तीन मिनट के लिए इसको अच्छे से आपने बीट करें इसके अंदर डालूंगी अब मैं मखन और इसको फिर हल्का सा हम बीट करेंगे और अब मैं इसके अंदर डालूंगी दूर तोड़ा दूर डालूंगी और इसको अच्छे से देखें धी अंडा और दूर अच्छे से बीट हो चुके हैं अब इसके अंदर डालूंगी मैं थोड़ा तोड़ा करके में दूर तो अण दी कि अदूर गए देखें जी दस मिनट के लिए मैंने इसको अच्छे से बीट किया दस मिनट के बाद यह ऐसा हो जाएगा बिल्कुल देखें और अब इसको हम पैंकेक बनाते हैं देखें जी पैंकेक में सबसे पहले आपने हल्का सा बुरो लगा लेने हैं यानिके मक्षन लगा लें लगा लें लगा के फिर आप इसको टिशू के साथ साथ अब हम इसके ऊपर डालेंगे झिशस अरो คमकी कर देखें था थिए सिर्ण है तर अब सोосे सyalी लिए लग यगा जपली wैसीitations tavλιद produto लें ले एका कoff l çaा बनातें ले वादा इस वोड़ी सबस्कर दोट देखें करेंगें देखें इसके ऑफर हरके हरके से आपको बिलबले नजर आएंगे जब इसको और बुलबले आना शुरू हो जांए तो फिर आम हम इसकी साइट जो है बशेंगे किすुम्हा यह देखे मास्धाना कितना जबरतरस्त सा पैन केक बन है हमारा अब ऐसे ही दूसरी साइड को भी हम पॉंच मिनट के लिए छोड़ेंगे लें जी कितना अच्छा पैंकेक जो है वह बन करते गया है ऐसे हम अगला पैंकेक भी इसके इंदर डालेंगे देखें जी थोड़ा थोड़ा सा आपने ऐसे डालते जाने आँच को भी हलका रखेगा बहुत जादा तेज आँच पे इसको नहीं बनाएगे गए नहीं तो यह लीचे से जल जाएगा देखें जी माशाला से यह भी पैंकेक बन कर तयार है ऐसे ही मैं आपने बाकी के भी बनाऊंगे और फिर आपसे बनाऊंगे मज़दार पैंकेक तयार है आपसे बिलेगे अगली वीडियो में अला आफिर